तेरे नेनों के आज़ारे भी शर्माए बना लिदा बना लिदा बना करेंगे तो उसमें अच्छे व्यूज आएंगे जिससे आपके रिल्स के वाइरल होने के चांसे भी बढ़ेंगे तो आप ट्रेंडिंग रिल्स हमेशा बना कर डाला करें यह Reels आप कैसे बनाएं आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका टुटोरियल बताने वाली हूँ तो वीडियो को बीना करें स्किप्ट किए इसे लाश तक जरूर देखे तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इस म्यूजिक के Reels को ओपिन कर लेती हैं अगर आपको ये वाला Reels नहीं मिल रहा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं इस Reels का लिंक दे दूँगी आप जब उस पर क्लिक करेंगे तो ये Reels ओपिन हो जाएगा वीडियो बनाने के लिए हमें इस Reels का म्यूजिक चाहिए उसके लिए मुझे इस Reels को डाउनलोड करना होगा तो हम इस त्री डॉट पर क्लिक कर लेती हैं और लिंक पर क्लिक करके इस Reels के Link को कॉपि कर लेती हैं अब हम बैक आजाते हैं अब हम किसी ब्राउजर को ओपिन कर लेती हैं जैसे कि मैं क्रोम ब्राउजर को ओपिन कर लेती हूँ और फिर यहां Instagram Reels दाउनलोड सर्च कर ले और इस पहले वेब साइट को ओपिन कर ले अब यहां पर उस लिंक को पेश्ट कर दे फिर डाउनलोड पर क्लिक करें अब नीचे स्क्रॉल कर लेना है और डाउनलोड MP4 पर क्लिक करें और फिर डाउनलोड पर अब ये रिल्स डाउनलोड हो गया है अब हमें इसमें इस तरह से चार फोटो का कोलाज बनाना है तो हम इसे Instagram एप से ही बना लेते हैं इसके लिए हम Instagram एप को ओपन करेंगे और इधर स्क्रॉल कर लेते हैं इस ट्योरी के साइड और यहां पर हमें लेयाउट लिखा हुआ मिल जा रहा है इसे चूस कर लेते हैं और फिर इस पर क्लिक करके फोटो को चूस कर लेते हैं इसी तरह से दूसरे फोटो को चूस कर लेते हैं और अब इसी तरह से चारू फोटो को चूस कर लेते हैं अब इस डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करके इस फोटो को यहां से सेव कर लेते हैं अब ये फोटो हमारे गैलरी में सेव हो गया है रिल्स की एडिटिंग के लिए VN एप का यूज करेंगे तो हम VN एप को ओपिन कर लेते हैं आप VN एप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर ले अब इस प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर यहाँ पर अभी हमने जो चार फोटो का कोलाज बनाया है सबसे पहले उसे चूज कर लेते हैं और आगे के आठ फोटो को एरो पर क्लिक कर लेते हैं हमें इसके रेशियो को चेंज करना है तो हम ओरिजिनल पर क्लिक कर लेते हैं और फिर यहाँ से इसे 9 रेशियो 16 कर लेते हैं अब लास्ट में हमें इस एप का वाटर मार्क मिल जा रहा है ब्लैक कलर का तो हम इस पर क्लिक करके इसे यहां से डिलेट कर लेते हैं म्यूजिक एड़ करने के लिए हम टैप टू एड़ म्यूजिक पर क्लिक कर लेते हैं और फिर म्यूजिक पर अब यहां पर प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर हमें extract from video का एक option मिल जा रहा है, इसे हम choose कर लेते हैं और अभी हमने जो reels को download किया था, उसे यहाँ से choose कर लेते हैं और ok कर लेते हैं अब इस पहले वाले music को choose कर लेते हैं और फिर right का icon पर click कर लेते हैं अब यहाँ पर हमारा music add हो गया है अब यहाँ पर हम इस तरह से इसे zoom कर लेते हैं जिससे कि editing करना easy हो जाए और अब पहले वाले photo पर आ जाते हैं और फिर trim पर click कर लेते हैं और इसे 3 सेकंड तक adjust कर लेते हैं और अब इस icon पर click करींगे तो दूसरे photo पर आ जाएंगे और दूसरे फोटो को 0.3 सेकंड तक एड़ेस्ट करना है तो हमें यहाँ पर 0.3 सेकंड लिखा हुआ मिल जा रहा है तो हम इसी पर क्लिक कर लेते हैं अब इसी तरह से तीसरे फोटो पर आ जाते हैं और इसे भी 0.3 सेकंड तक एड़ेस्ट कर लेते हैं अब चौती फोटो पर आ जाते हैं और फिर 0.3 सेकंड तक इसे एड़स्ट कर लेते हैं अब पाचवे फोटो पर आ जाते हैं और इसे भी 0.3 सेकंड तक एड़स्ट कर लेते हैं अब छटवे फोटो पर आ जाते हैं और 0.3 सेकंड पर क्लिक कर लेते हैं अब सार्थवे फोटो पर आ जाते हैं और फिर 0.3 सेकंड तक एड़स्ट कर लेते हैं इसी तरह से 8 फोटो पर आ जाते हैं और इसे भी 0.3 सेकंड तक एड़स्ट कर लेते हैं अब हम 9 फोटो पर आ जाते हैं और इसे 0.3 सेकंड पर क्लिक करके इसे एड़स्ट कर लेते हैं अ अब हम इस तरह से फोटो को सेलेक्ट करके यहां से अपने फोटो को भी एड़स्ट कर लेते हैं। इसी तरह से हम सारे फोटो को एड़स्ट कर लेते हैं। अब हम ट्रैंजक्शन को एड़ कर लेते हैं। तो इधर स्क्रॉल कर लेते हैं। और यहां पर हमें जूम का एक उप्शन मिल जाएगा। इस पर क्लिक कर लेते हैं। और फिर जूम इनको सेलेक्ट कर लेते हैं। और अब अप्लाइट टू अल कर लेते हैं। अब ये zoom in वाला transaction सारे photo में add हो गया है तो हमें first वाले photo में zoom in वाला transaction add नहीं करना है तो हम first वाले photo को select करके zoom पर click करेंगे और इसे none कर लेते हैं और फिर right के icon पर click कर लेते हैं अब हम इसे play करके check कर लेते हैं अब इस पर click कर लेते हैं और इस वीडियो को gallery में save कर लेते हैं इसे 100% हो जाने देते हैं अब हम इसे gallery में open करके दिखा देते हैं इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के reels को बना सकते हैं इस तरह के helpful videos मैं हमेशा लाती रहती हूँ तो हमारे channel को subscribe जरूर कर ले और bell icon को भी प्रेस कर दे जिससे की हमारी video upload होने की notification सबसे पहले आप तक पहुचे के सबस्चें बाले इस जर सकते हाँ